हम लोग मेट्रो से अभी आ गए हैं Lal Qila में। ये हमें पहुंचाएगा Jama Masjid तक। तो दिल्ली में हम प्रोटोन में भी चढ़ गए।
अभी हम ऑटो से जा रहे हैं akshardham temple. तो हमने उबेर बुक कर लिया है क्योंकि और एडवेंचर्स नहीं चाहिए, पूरा दिन हम बहुत थक गए हैं।
हेलो गाइस, तो आज का ब्लॉग बहुत ही मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज हम जा रहे हैं दिल्ली। तो चलिए आपको ले चलते हैं। तो वहां से जाएंगे मनाली। तो अभी सुबह सुबह फ्लाइट है, अभी बज रहा है रात के 2 और हमें जल्दी जल्दी निकलना है, तो ज़्यादा बात नहीं करेंगे। तो फ्लाइट पकड़ लेते हैं, फिर पहुंचते हैं दिल्ली और फिर दिखाते हैं कि क्या क्या करते हैं वहां पर। तो चलिए मेरे साथ चलिए और वीडियो को एंड तक देखिए। तो हम लोग आ गए हैं कोलकाता एयरपोर्ट में और अभी बज रहा है 4:45। तो हम लोग जा रहे हैं मनाली और हम घर से निकले थे 2:45 बजे। अभी हमारा चेक इन भी कंप्लीट हो गया। तो चलिए आपको ले चलते हैं। तो फ्लाइट में बैठ गए हैं, अभी टेक ऑफ करने वाला है। तो बाहर का थोड़ा दिखा देते हैं आपको।
आज का मौसम बहुत ही अच्छा है और व्यू भी बहुत ही अच्छा है। तो चलिए आपको थोड़ा दिखा देते हैं।
फ्लाइट में बैठ के गर्मा गर्म मैगी खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो दोस्तों, विंडो सीट का तो मैंने पूरा यूटिलाइजेशन कर लिया वीडियो ले लेके। तो चलिए आप लोगों के साथ भी थोड़ा शेयर कर लेते हैं। अभी हमने कैब ले लिया है और हम जा रहे हैं हमारे एक भैया के घर। तो वहाँ 2 दिन रुकने वाले हैं क्योंकि हम दिल्ली घूमेंगे थोड़ा, फिर हम जाएंगे मनाली।
हेलो करो, हाय हाय। के हो এটা के এটা के ता। अभी बज रहा है 1:30 और हम लोग निकल चुके हैं भैया के घर से। तो हम यहाँ से जाने वाले हैं red fort. हम अभी मेट्रो लेने वाले हैं क्योंकि यहाँ का मेट्रो का एक्सपीरियंस भी कुछ अलग होगा, तो सब कुछ ट्राई कर लेते हैं। तो चलिए चलते हैं। हम लोग मेट्रो से अभी आ गए हैं Lal Qila में। यहाँ पीछे है मेट्रो स्टेशन और यहाँ दिख रहा है Lal Qila.
red fort के अंदर घुसते ही आपको बहुत सारे स्टॉल्स मिलेंगे, तो अगर आपके पास बहुत टाइम है तो आप थोड़ा टाइम यहाँ पर स्पेंड कर सकते हैं, कुछ खरीद सकते हैं। पर हमारे पास था टाइम थोड़ा कम था, इसीलिए हम नहीं देखे कुछ भी। यहाँ आप देख सकते हैं कितना शांत माहौल है। तो red fort के अंदर अगर आप प्रॉपर घूमना चाहते हैं तो 2-3 घंटा तो आपका यूं ही बीत जाएगा। तो हाथ में टाइम लेके आइए ज़रूर। तो red fort के अंदर आने का और म्यूज़ियम देखने का टिकट हमने साथ में लिया।
तो म्यूज़ियम थोड़ा घूम के देख लीजिए कैसा है। उसके अंदर जो म्यूज़ियम है अभी हम वहाँ पर है, जिसके लिए थोड़ा एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है म्यूज़ियम के लिए। तो यहाँ पर मुझे ख़ास कुछ नहीं लगा क्योंकि यहाँ पर देखने लायक कुछ भी नहीं था और है यहाँ पर बस ऐसे कुछ आर्टिकल्स है जो आप पढ़ सकते हैं, पर मुझे उतना इंटरेस्ट <laughs> नहीं है पढ़ने में, तो इसीलिए अभी मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। तो हम अभी दूसरी जगह पे चले जाएंगे, तो चलिए चलते हैं।
अब हम जिसके तरफ जा रहे हैं वो है सावन भादर पैविलियन। तो ये सावन और वो दूर जो दिख रहा है वो भादर पैविलियन। तो इसका नाम बंगाली मंथ श्रावण भाद्रो इनके हिसाब से हुआ था।
अभी हम देखेंगे दीवानी खास। तो पुराने जो स्ट्रक्चर्स होते हैं तो वो कैसे बनाए हैं ये सोचते सोचते ही मेरा पूरा टाइम निकल गया, क्योंकि काम इतना हैवी है और पत्थर के ऊपर पता नहीं कैसे बनाते होंगे, और वो भी उस टाइम जब टेक्नोलॉजी उतना एडवांस नहीं था। तो चलिए अभी थोड़ा मुमताज़ महल घूम के देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ रिनोवेशन का काम चल रहा है, पुराना सब कुछ हटा के वाइट वाइट क्या सब किए हैं, अच्छा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। अभी हम देखेंगे दीवानी आम। तो आप इसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है और मन करता है यहीं बैठ के देखती रहूं, पर जाना है तो थोड़ा जल्दी है, जल्दी जल्दी आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर बैठते थे शहंशाह, जो कि वाइट मार्बल से बना हुआ है, और वो यहाँ पर बैठ के विचार करते थे।
तो हम लगभग घूम लिए red fort. तो ये वाला जो पोर्शन है यही आपको अच्छा लगेगा। और आप अगर कम टाइम लेके आते हैं तो आप म्यूज़ियम में बिल्कुल भी ना घुसिए, क्योंकि म्यूज़ियम बिल्कुल अच्छा मतलब उतना ख़ास कुछ नहीं है। बस अगर आपको हिस्ट्री पढ़ना पसंद है तो आप जा सकते हैं और कुछ कुछ आर्टिकल्स लिखे हुए हैं और पढ़ सकते हैं। बट यहाँ पर देखने के लिए बहुत अच्छी अच्छी मतलब आर्किटेक्चर बने हुए हैं। तो आर्किटेक्चर यहाँ आप देख सकते हैं, दीवानी आम है, दीवानी खास है और मुमताज़ महल और बहुत कुछ है। तो अभी हम जा रहे हैं Jama Masjid. वहाँ से हमने red fort से एक टोटो बुक कर लिया और ये हमें पहुँचाएगा Jama Masjid तक। तो दिल्ली में हम टोटो में भी चढ़ गए।
तो हम पहुंच गए हैं Jama Masjid. वहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर था, इसीलिए मैं बाद में वॉइस ओवर दे रही हूँ। तो एक बहुत ही बढ़िया प्लेस है, इसका स्ट्रक्चर भी बहुत ही अच्छा है। और हम यहाँ पर सनसेट के टाइम गए थे तो सूरज डूबने का नज़ारा बहुत ही बढ़िया था। Jama Masjid के बाहर आपको बहुत सारे फास्ट फूड के दुकान मिलेंगे और वहाँ पर कबाब फेमस है, तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं। हमारे पास टाइम बहुत कम था, हमें जाना था akshardham temple, तो हमने वो स्किप कर दिया।
Jama Masjid के थोड़ा सामने ही है मेट्रो का गेट, तो आप वहाँ से मेट्रो ले सकते हैं या फिर ओला उबेर कुछ भी ले सकते हैं। तो हम मेट्रो लिए और सीधा गए akshardham temple. Akshardham temple का आपको कुछ नहीं दिखा सकते क्योंकि वहाँ पर मोबाइल बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। मोबाइल जमा करके जाना पड़ता है और वापस आके वो लेना पड़ता है। वैसे मंदिर का एंट्री फी कुछ नहीं था, लेकिन वहाँ पर एक शो चल रहा था जिसके लिए 90 रुपीज़ पर हेड करके पड़ रहा था टिकट। अगर आप दिल्ली आते हैं तो akshardham temple मिस मत कीजिए। लिस्ट के आप एक नंबर में रखिए ताकि ये मिस ना हो जाए। और अंदर फूड कोर्ट भी है, वहाँ से आप अपने पसंद का खाना चूज़ कर सकते हैं। तो सब मिलके बहुत अच्छा था। तो आज पूरा दिन बहुत एडवेंचर्स कर लिए थे। <laughs> तो हम जस्ट वहाँ से मंदिर से निकले और उबेर लिए और घर पहुँचे। तो नेक्स्ट दिन दिल्ली में हम क्या किए वो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए।